Hlo dosto, मेरा नाम है Mohit Sharma और आप देख रहे हैं art Guru Mohit Sharma YouTube channel. तो आज की इस video में फिर से आप देखेंगे वाटर कलर। तो आज हम यहाँ पे बनाने वाले हैं वाटर कलर से एक dog. तो आप देखेंगे किस तरह से आप पर्टिकुलरली dog बना सकते हैं। और यहाँ पे मैंने स्केचिंग बताई है आपको, मेजरमेंट के थ्रू आप किस तरह से स्केच कर सकते हैं। तो पूरी स्केचिंग की प्रोसेस बताई है पूरी अच्छी तरीके से। तो video को लास्ट तक जरूर देखिएगा, काफ़ी कुछ यहाँ पे आपको सीखने के लिए मिलेगा। तो वाटर कलर के काफ़ी सारे स्टेप्स यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे मैंने थोड़े से बड़े स्ट्रोक लगाने की कोशिश करी है, तो आप देखेंगे पूरा रियलिस्टिक नहीं बनाया है, पूरा ज़्यादा डिटेलिंग से नहीं की है उसमें, लेकिन फिर भी आप देखेंगे किस तरह का ये रिजल्ट निकल के आएगा। तो video को लास्ट तक जरूर देखिए, video पसंद आएगी। अगर video अच्छी लगे तो video को लाइक, शेयर और नीचे कमेंट करके जरूर बताना आपको video कैसी लगी। अगर आप चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी आने वाली video की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो चलिए देखते हैं आज की वाटर कलर की video.
तो सबसे पहले स्केचिंग करने के लिए यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा कि आपको face उसका किस तरह का है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे सर्किल खींच लिया है और अब मैं कर रहा हूँ उसके दो पार्ट। तो आइज़ आपकी देख रहे हैं आप काफ़ी ऊपर है और नीचे का पार्ट बड़ा है, तो हमने उसी के हिसाब से एक लाइन draw करी है। और यहाँ पे नोज़ का एंगल देखा है किस तरह का नोज़ का एंगल है। और अब हम कर रहे हैं यहाँ पे अपनी आइज़ को draw. तो इस तरीके से आपको आइज़ draw कर लेनी है। और आपको अब नीचे वाला जो लिप्स है, नोज़ कहाँ पे आएगी आपकी, तो उसको डिवाइड करना है। नीचे वाले पार्ट को और ऊपर वाले पार्ट को मेज़र करके आपको देखना है कि किस एंगल पे और किस पार्ट पे वहाँ पे आ रही है, तो उसी हिसाब से आपको लाइन draw कर लेनी है। और उसके बाद पूरे face को आप इस तरीके से draw कर सकते हैं मेज़रमेंट के थ्रू। तो ये बहुत ही आसान टेक्निक्स है, अगर आप इसको सीख पाएंगे और ध्यान से देखेंगे तो ज़रूर से इस तरह से आप किसी भी पोर्ट्रेट का या फिर किसी भी चीज़ का यहाँ पे आप स्केच कर सकते हैं। तो अब हम यहाँ पे कलर यूज़ कर रहे हैं। तो सबसे पहले मैंने येलो कलर कर लिया है, जहाँ पे जिस जगह पे येलो कलर मुझे करना था उस जगह पे येलो कलर कर लिया है। और उसके बाद मैं यहाँ पे ब्लू कलर का एक शेड दे रहा हूँ। यहाँ पे मैं यूज़ कर रहा हूँ अल्ट्रामेरिन ब्लू और नेवी ब्लू थोड़ा सा मिक्स करके। तो आप देख रहे होंगे किस तरह से पूरी प्रोसेस हमने करी है यहाँ पे। और आपको थोड़े से बड़े-बड़े स्ट्रोक लगाने हैं यहाँ पे, आपको ज़्यादा डिटेलिंग्स वर्क नहीं करना है। तो यहाँ पे हमारी जो फर्स्ट लेयर है अभी उसी को हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे। तो जहाँ पे भी हमारा ब्लू कलर है, जो हमारे ब्लैक कलर देना है हमको यहाँ पे, तो उसके नीचे हम थोड़ा सा ब्लू कलर देंगे यहाँ पे। तो उससे जो शेड है वो काफ़ी अच्छा निकल के आता है। तो जहाँ पे बिल्कुल ही डार्क है तो वहाँ पे हम ब्लैक का एक शेड दे दे रहे हैं। तो हम नोज़ पे ट्राई कर रहे हैं, तो नोज़ पे भी अभी थोड़ा सा आपको फर्स्ट लेयर बिल्कुल हल्की रखनी है थोड़ी सी।
ज़्यादा डार्क नहीं करनी है ताकि हम जहाँ पे उसमें जब सेकंड कोट कर सकें तो उसमें जो हमारी पीछे की परछाई है या फिर हमको हाईलाइट दिखानी है तो उसको हम कंट्रोल कर पाएँ। अगर आप शुरू में ही डार्क कलर कर देंगे तो आप हाईलाइट फिर नहीं दे पाएंगे, तो आप इन चीज़ों का ध्यान रखिए। तो अब हम यहाँ पे आइज़ बना रहे हैं, तो आइज़ आपको देखनी है कितनी किस तरह से बनानी है। तो यहाँ पे मैं ब्राउन कलर यूज़ कर रहा हूँ। तो आइज़ जो है सबसे बेहतरीन पार्ट होता है, सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होता है। तो आइज़ को आप जितना अच्छे से ज़्यादा से ज़्यादा हो सके अच्छा बनाने की कोशिश कीजिए, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा टाइम देने की कोशिश कीजिए। तो मैंने फ़िलहाल यहाँ पे थोड़ी सी जल्दी बनाई है, तो आपको यहाँ पे टाइम देना है काफ़ी। तो अब हम नोज़ पे हम सेकंड लेयर अप्लाई कर रहे हैं, तो हम देख रहे हैं कहाँ कहाँ हमको ज़्यादा डार्क लगाना है, कहाँ आपको रखनी है मीडियम टोन। तो उन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है यहाँ पे। तो फर्स्ट लेयर जब आप यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं तो आपको हेयर की डायरेक्शन और हेयर की जो शेप होती है उस डायरेक्शन में यहाँ पे आपको लगाने हैं सबसे पहले स्ट्रोक। तो आप देख पा रहे होंगे मैंने ब्लू कलर के जो स्ट्रोक लगाए हैं सारे हेयर की डायरेक्शन में लगाए हैं, ताकि हम जब सेकंड लेयर और थर्ड लेयर अप्लाई करें इसमें तो नीचे वाले स्ट्रोक भी हमारे दिखाई दें, विजिबल हो। तो इस तरीके से जब आप करते हैं तो आपका जो पोर्ट्रेट है वो काफ़ी थ्री डी निकल के आता है। तो ये सारी चीज़ें आपको काफ़ी ज़्यादा ध्यान में रखनी है। तो अभी हम यहाँ पे सेकंड लेयर अप्लाई कर रहे हैं, जो हमारी फर्स्ट लेयर थी वो ड्राई हो चुकी है। तो सेकंड लेयर में यहाँ पे मैं अल्ट्रामेरिन के साथ यहाँ पे अल्ट्रामेरिन ब्लू के साथ यहाँ पे ब्लैक यूज़ कर रहा हूँ, ताकि जो हमारे फोटोग्राफ में दिखाई दे रहा है। तो इसी तरीके से इसी के अकॉर्डिंग आपको लगाना है। अगर आप एक पोर्ट्रेट देख के बना रहे हैं, अगर आपको बिना देखे बनाना है तब आप अलग कलर भी यूज़ कर सकते हैं इसमें। तो यहाँ पे मैंने फ़िलहाल अल्ट्रामेरिन ब्लू के साथ ब्लैक यूज़ किया है, तो दोनों को मिक्स करके लगा रहे हैं तो उससे काफ़ी अच्छा शेड आपका निकल के आएगा। तो आप देख रहे होंगे काफ़ी ज़्यादा बड़े-बड़े स्ट्रोक्स यहाँ पे लगाए जा रहे हैं, थोड़ी ज़्यादा डिटेलिंग नहीं करी जा रही है। जो फर है उसकी, जो हेयर है, जो डॉगी के फर होते हैं, तो उसको अगर ज़्यादा डिटेलिंग्स पे हम देखेंगे तो काफ़ी सारे पतले-पतले बाल होते हैं, लेकिन हम यहाँ पे मोटे-मोटे स्ट्रोक लगा रहे हैं ताकि आपको बालों की जो है शेप यहाँ पे पता चले अच्छी तरीके से। तो आप इस तरीके से शेड लगा सकते हैं। देखिए, तो आपको ब्रश को सीधे मूव करना है अपनी हेयर की डायरेक्शन में। तो यहाँ पे मैं टेन नंबर का ब्रश यूज़ कर रहा हूँ, तो यहाँ पे आप यूज़ कर सकते हैं फोर, सिक्स और टेन नंबर के ब्रशेस, ताकि आपको काफ़ी आसानी हो जाए। तो यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ मैं टेन नंबर का राउंड ब्रश। तो आप देख सकते हैं थोड़ा सा आप डिटेलिंग्स में वर्क कर सकते हैं। बाद में जब आपकी सारी लेयर्स जो हैं ड्राई हो जाएं तो थोड़े-थोड़े आप पतले स्ट्रोक भी लगा सकते हैं यहाँ पे। तो आप देख पा रहे होंगे ज़्यादा मैंने मिक्सिंग नहीं करी है यहाँ पे कलरों की, तो जो भी कलर हैं वो अलग अलग कलर हैं, बिल्कुल पर्टिकुलरली ऐसे ही एज इट इज़ यहाँ पे लगा दिए गए हैं। तो हम जो येलो कलर है उसमें थोड़ा सा ऑरेंजेस कलर को मिक्स करके, थोड़ा सा ब्राउन कलर को मिक्स करके यहाँ पे शेड देंगे ताकि वो भी जो हमारा उसमें शेड है, लाइट और शेड है, उसमें भी यहाँ पे आपको विजिबल हो। तो आप देख रहे होंगे पूरी प्रोसेस हमने किस तरह से करी है। तो काफ़ी लोगों को दिक्कत होती है कि आप जब वाटर कलर यूज़ करते हैं तो आपस में मिक्स नहीं होता, एक लाइनिंग ड्रॉप रह जाती है बीच में, लाइन आ जाती है दो कलर जब आप मिक्स करते हैं, दूसरी लेयर लगाते हैं। तो उसकी मैं पर्टिकुलरली एक video जल्दी लाने वाला हूँ, तो उस चीज़ को भी मैं बताऊँगा कि आप उसको किस तरह से रिमूव कर सकते हैं या फिर आप उस लाइन को, बीच वाली लाइन को जो पर्टिकुलर मिक्सिंग है उसको किस तरह से कर सकते हैं और किस तरह से उसको रिमूव कर सकते हैं। तो उसकी video भी जल्द आने वाली है, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को देख लीजिए आपका ऑन है या नहीं है, नोटिफिकेशन शायद आपको नहीं जा रहे हैं तो उसको ज़रूर देख लीजिए। तो यहाँ पे पूरी कंप्लीट हो चुकी है video, आप देख पा रहे होंगे। अगर आपने पेंटिंग की video नहीं देखी है जो मैंने वाटर कलर से बनाई थी तो वो भी आप देख सकते हैं, video के एंड में मिल जाएगी। तो इसी तरीके से आप भी ट्राई करते रहिए वाटर कलर। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।